अगर मैं बाहर सडकों पे सेक्स, मेंटल हेल्थ या पीरिड्स जैसे वर्ड्स जोर-जोर से चिल्लाओं तो सब मुझे रुक के घूरने लगेंगे हम डेवलाप्मेंट की तरफ तो बहुत तेजी से बढ़ गए हैं लेकिन इंडिया में आज भी वही चीजे टैबू मानी जाती हैं जो 200 साल पहले मानी जाती थी आज हम बात करेंगे एक ऐसे मेंटल कंडिशन की जो हर साल 24 मिलियन लोगों को दुनिया भर में अपना शिकार बनाती है साथ ही हम जानेंगे हमारे देश में हुए एक ऐसे हॉरिफाइंग इंसिडेंट के बारे में जिससे सिर्फ इंडिया का ही नहीं दुनिया भर का सबसे बड़ा साइकॉटिक कंडिशन इंडियूस्ट मास सुिसाइड माना जाता है WHO की डेफिनिशन के हिसाब से schizophrenia एक ऐसा disorder है जिसमें affected इंसान को reality की समझ ही नहीं रहती schizophrenic इंसान में delusions और hallucinations जैसे clinical symptoms दिखने लग जाते हैं उन्हें लगने लगता है कि कोई उन्हें emotionally, externally control कर रहा है उनके thoughts और decisions भी उनके अपने नहीं रहते इसलिए वो society से भी isolate हो जाते हैं इस disorder को अच्छे से समझने के लिए हम समय में थोड़ा पीछे जाते हैं जब इस condition को discover किया गया था पहली बार पुराने जमाने में तो mental disorders को एक mental condition की तरह माना ही नहीं जाता था आप खुद imagine करिये कि आप किसी गाउ में रहते हैं 500 साल पहले और आपका कोई नेबर एकदम अजीब बिहेव करने लगे as if they're possessed तो गाउंवाले कैसे react करेंगे वो यही सोचेंगे ना कि इस पे तो कोई भूत आ गया और उसे ले जाके किसी मंदिर में किसी पुजारी से कोई पूजा करवाएंगे उसकी exactly right क्योंकि पुराने जमाने में mental disorders को एक दूसरे से differentiate करने का कोई तरीका ही नहीं था कोई knowledge ही नहीं थी और उन सब का समधान ढूंटे ढूंटे भी लोग किसी ना किसी spiritual answer पे ही पहुँच जाते थे schizophrenia जैसे disorders को तो supernatural चीजों से ही relate किया जाता था जैसे बुरी नजर लग जाना बुरी आत्मा का साया होना या फिर पिछले जनम में किये हुए पापो की सजा भुगतना faith healing तक तो बात फिर भी ठीक है लेकिन दुनिया के कई हिस्सों में trepanation जैसी practices से skull में holes drill कर दिये जाते थे कुछ scientist का तो मानना ये है कि ये practice इसी लिए की जाती थी ताकि body में से evil spirits को बाहर निकाला जा सके Dr. Kraplin was the first person to actually identify schizophrenia as a mental disorder back in the year of 1887 उन्होंने इस condition को dementia precox नाम का term दिया था जिसका मतलब है early dementia यानि कि ऐसा dementia जो life के early stages में होता है ना कि Alzheimer's से related old age में बट he was wrong about that. Dementia और schizofrenia एक दूसरे से बिलकुल अलग-अलग mental disorders थे 1911 में Swiss psychiatrist Eugen Bleuler ने dementia precox को schizofrenia से replace कर दिया. That means mental confusion caused because of splitting belief system 1959 में Kurt Schneider ने इस disorder को detail में study किया और फिर उन्होंने इस disorder को दूसरे disorders से differentiate किया by naming very important first rank symptoms that appear और उस वज़े से schizofrenia diagnose करना थोड़ा आसान हो गया. इसके बाद mental disorders को diagnose करने के लिए दो बहुत ही important diagnostic manuals create किये गए namely DSM and ICD तो अब जानते हैं कि ऐसे कौन से वो first rank symptoms थे जो Kurt ने identify किये थे उनमें से पहला है thought insertion एक schizofrenic इंसान को ऐसा लगता है कि उनके thoughts उनके अपने है ही नहीं कोई बहरी इंसान forcefully उन्हें उनके दिमाग में insert कर रहा है उस symptom का एक completely opposite symptom है जो schizofrenic logo में देखा जाता है जिसे कहा जाता है thought withdrawal जिसमें patient को लगता है कि उनके thoughts उनसे जबरदस्ती छीने जा रहे हैं तीसरा symptom है thought broadcast इसमें patient को ऐसा लगता है कि उनके thoughts आसपास के लोगों को भी सुनाई दे रहे हैं voice arguing एक ऐसा symptom है जिसमें patient को लगता है कि कुछ आवाजें उनके बारे में बाते कर रही हों but in third person इसी का एक और form भी है जिसमें उन्हें लगता है कि यही आवाजें उनकी life को follow कर रही है और commentary दे रही है उसके साथ एक schizophrenic patient को ऐसा लगता है कि उनके emotions actions और impulses कोई और ही control कर रहा हो delusions and hallucinations are also as common as 90% and 70% respectively in people with schizophrenia इन सब symptoms की वजह से एक इनसान की daily life पर बहुत असर पड़ता है लेकिन schizophrenia जैसे terrifying disorder का कारण क्या है वैसे तो over the years nobody has been able to identify the main cause that causes schizophrenia in people लेकिन फिर भी कई ऐसे factors माने जाते हैं जो contribute करते हैं schizophrenia की तरफ which include number one genetic factors genetic material के deletion, duplication या mutation की वजह से कुछ ऐसे causes हो सकते हैं that lead to schizophrenia this disorder also runs genetically in the family if one generation has schizophrenia it is very likely that they pass it on to the next generations as well second biochemical factors यानि की hormone or neurotransmitter imbalance की वजह से भी schizophrenia हो सकता है nervous system के abnormalities as well as external factors की वजह से भी schizophrenia develop हो सकता है in a person अगर pregnancy या childbirth के time पे कुछ complications आ जाएं तो that is also a cause that may lead to schizophrenia in the child when he grows up along with this even childhood trauma या फिर कोई बहुत stressful event in the child's life can trigger certain episodes of schizophrenia और इतना ही नहीं, the season of birth for the child and also the age of the father contributes to factors that may develop schizophrenia in a person अब अपने symptoms or causes तो जान ही ले हैं और इसके साथ हमें ये भी पता चला है कि अगर एक family member को schizophrenia है तो it can impact the entire family as well और इसका सबसे जादा magnitude में हाथसा देखने हमें मिला था इंडिया में ही चार साल पहले In January 2018 New Delhi में 11 members of the same family were found dead, 10 were hanging from the ceiling and 1 lay dead, strangled Crime scene को देखते ही police investigators ने murder को almost rule out कर दिया था Crime scene को अच्छे से देखने पाए कुछ ऐसे registers मिले थे जिसमें spiritual writings उसके साथ साथ कुछ ऐसे records भी लिखे थे as if कोई डिक्टेट कर रहा हो उस 11 member family के head थे Lalit Chundawat who was the youngest son of Bhopal Singh and had a traumatic past Bhopal Singh के गुजर जाने के बाद Lalit ने बहुत ही अजीब बरताफ करना शुरू कर दिया था He also stopped talking to everybody क्यूंकि उन्हें PTSD था based on his past traumatic events Lalit के घरवालों को लगने लगा था कि उनकी आवाज खो चुकी है लेकिन Lalit ने अपने घरवालों को बताया कि Bhopal Singh उनके सपने में आय थे और कुछ ऐसी prayers recite करने बोला जिनसे उनकी आवाज ठीक हो जाएगी और ऐसा ही हुआ Lalit की आवाज वापस आ गई और उनके सारे family members उन पर भरोसा करने लगे 2007 से ही Lalit ने schizophrenia के symptoms दिखाने शुरू कर दिये थे उन्हें लगता था कि उनकी body possessed है और उनके पिता उनकी family से उनके द्वारा बात कर रहे हैं इसी तरह वो अपनी family को guide करने लगे थे सब उनकी बात मानने लगे और ऐसे करते करते उनकी family की financial condition भी काफी better हो गई इसी लिए सब घरवाले उन पर आँक बंद करकर विश्वास करने लगे Lalit के कहने पर उनकी family ने एक last ritual organized किया जिसमें वो सब members बद तपस्य करके भगवान को खुश करने वाले थे इस ritual में सारे family members को अपने आपको banyan tree की roots की तरह hang करना था वो भी 10-15 minute के लिए Lalit की इस बात को family members ने कैसे मान लिया ये तो आज तक psychologists को भी बहुत ही horrifying fact लगता है इस horrifying fact को explain करता है family का shared psychotic disorder इसमें ऐसा होता है कि दो family members एक दूसरे से इतने close होते हैं कि they start believing in each other's delusional thoughts to the point that they blindly follow it as well इस family की extended family और neighbors को इनका बरताव बिलकुल भी obscure नहीं लगा in fact around the time ये ही family 33 साल की प्रिया की शादी भी plan कर रही थी इस horrifying incident से हमें ये पता चलता है कि schizophrenia और उससे जुड़े shared psychosis के बारे में हमें as a society कितना कम मालूम है हम इतने unaware हैं कि ये condition हमें asymptomatic लगती है और जो patient इससे गुजर रहा है उसे भी नहीं पता चलता that he has this condition और उसकी family को भी बिलकुल भनक तक नहीं होती बुरारी mass suicide के victims को ये तक पता नहीं चला कि उनके actions से उनकी जान चली जाएगी तो आप imagine कर सकते हैं कि वो किस extent तक affected थे वो सिर्फ एक भयानक incident नहीं लेकिन हमारे देश को mental conditions के बारे में दिखाया गया एक आईना था बुरारी mass suicide incident को Netflix की एक docu-series House of Secrets ने बहुत detail में cover किया है Hollywood में भी कई ऐसी फिल्में बनाई गई हैं जो हमें mental disorders के बारे में बताती हैं Take Martin Scorsese's Shutter Island for an example जिसमें Leonardo DiCaprio ने main character का role ने बाया है जिसमें उनको hallucinations और delusions होते हैं Another great film on mental disorders A Beautiful Mind depict करती है mathematician John Nash के real life में हो रहे struggles को और paranoid schizophrenia को भी बहुत detail में दिखाती है इन movies के अलावा, to name a few Black Swan, Joker, Soloist और Donnie Darko जैसी कई फिल्में हैं जो Hollywood में बनाई गई हैं जो schizophrenia और तूसरे mental disorders को clinically accurate depict करती हैं Now let's talk about the apple of our eye, Bollywood हर साल Bollywood में 800 से जादा फिल्में बनती हैं लेकिन उनमें से कितनी mental disorders को दिखाती हैं Sadly, not enough लेकिन कुछ फिल्में हैं जैसे Karthik Calling Karthik, starring Farhan Akhtar 15 Park Avenue, starring Konkana and Woh Lamhe, starring Kangana Ranaut जो schizophrenia जैसे serious mental disorders को depict करती हैं Bollywood का mental illness और mental health को address करना क्यों जरूरी है? To take an example, Amir Khan की फिल्म तारे जमीन पर के बाद, most of our country got to know about the disorder dyslexia Patients की families को इस disorder के बारे में जादा अच्छे से मालूम चल गया था उन्हें ये realize हो गया था कि बच्चों को forcefully correct करने से अच्छा है उनके unique talents को boost किया जाए Regardless of social status and gender, Bollywood हमारी country में हर किसी के दिल के बहुत करीब है इसलिए इस industry के पास बहुत बड़ी power है To make people aware about disorders like schizophrenia Right now, it's happening at a very slow pace Lekin Bollywood industry sensible writers and filmmakers की rise देख रही है और इससे हमें यही hope है कि over the years Mental disorders के around unawareness और stigma को खतम किया जा सके अगर compare किया जाए तो इंडिया में urban areas के comparison में Rural areas में जादा ऐसे mental disorders को जैसे की schizophrenia को taboo माना जाता है Rural area की population कई सारे problems से गुजरती है For example, natural calamities, economic instability, crop failure and unemployment जिस वज़े से उन्हें mental disorders होने के जादा chances होते हैं लेकिन urban areas में भी तो dynamic lifestyle, changing cultures and population outburst की वज़े से mental illnesses में rise हो सकती है What makes rural areas worse in comparison to urban areas in regards to mental health is the lack of infrastructure and architecture Mental health programs national और district level पर active तो हैं लेकिन architectural और management point of view से काफी weak हैं Mental health care centers में trained human resources की कमी हैं क्योंकि उन्हें train करने के लिए institutions की कमी हैं इसके अलावा, rural areas की सबसे बड़ी problem है low literacy rate Lack of awareness and traditional and cultural beliefs जो mental health और illnesses को stigmatize कर देते हैं Mental health के concepts और awareness के बारे में तो Political interest भी बहुत कम है उसको combat करने के लिए कई NGOs और societies हैं हमारे country में जो help कर रही हैं इसकी awareness बढ़ाने के लिए To name one, Minds एक ऐसा non-profit organization है जो rural areas में taboo खदम करके medical और moral support पहुचाने का एम करता है Rural areas के development factors को लेकर Mental illness के against stigmatization generate किया गया है लेकिन पूरे इंडिया में भी तो आज भी mental illness को accept नहीं किया गया है जिसकी वज़ा से बहुत से लोगों को proper treatment मिल ही नहीं पाता Stigmatization की वज़ा से कितने ऐसे disorders हैं जिनके symptoms हमारे सामने होते हैं और हम उन्हें identify भी नहीं कर पाते Schizophrenia ही ले लो हमारी country में 3 million लोग आज Schizophrenic हैं यानि कि 3,000 लोगों में से कोई एक जन Schizophrenia से गुसर रहा है और we feel that they are as regular as you and me 46% cases of suicide are because of some or the other mental illness और 2020 से pandemic के दौरान mental health conditions भी worse हो गई हैं हमारी society की बहुत सारे cases बहार आ रहे हैं लेकिन इसी दौरान ये भी एक चीज़ change हुई है जो ये है कि mental health और mental illnesses पे चर्चा बढ़ गई है Deepika Padukon ने भी अपनी mental health condition को लेके बहुत openly discuss किया है public में और awareness भी फेलाई है Sushant Singh Rajput's death was one of the triggers that led to a lot of conversations happening about mental illnesses in our country pre-pandemic India में और आज के India में काफी फर्क है Maya Angelou का एक quote है When you know better, you do better So, let's do better हमें मिल कर mental health awareness पेलानी चाहिए और ये conversation आगे बढ़ानी चाहिए शरीर पर लगे जखमों को तो हम बहुत care से treat करते हैं उसी तरह अपनी और दूसरों की mental health को भी हमें उतनी ही importance देनी चाहिए अगर आपको ये video helpful और informative लगी तो like जरूर करें and share it with as many people as you can so that we can spread awareness together और हाँ, चैनल को subscribe करना ना भूलें ताकि हम आपके लिए और mind-building videos लाते रहें आपके लिए पार आपके लिए आपके लाए उvit करतेскभ रुए झाल झाल